Hi guys, welcome to travelling munchies. पिछले वीडियो में आपने देखा कि हम लोगों ने delhi में जाके कहाँ मस्त मस्त ब्रेकफास्ट किया, लेकिन काफ़ी लोगों के कमेंट्स ये आए थे और अप्रोच करके मुझे लोगों ने कहा कि आपने काफ़ी फेमस जगह मिस कर दी। तो मैं ये बोलने आया था कि एक्चुअली हम लोगों ने और भी जगह जाना प्लान किया था, लेकिन ये वही दिन था जब delhi में बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी और नेक्स्ट डे से फ्लडिंग चालू हो गई थी। बट मुझे काफ़ी चेंज ऑफ प्लान्स करने पड़े और अपना वीडियो भी कट शॉर्ट करना पड़ा। और आपने नोटिस किया होगा कि इस वीडियो में काफ़ी इसी कारण से ऑडियो इश्यूज भी आए थे, तो उसके लिए I am sorry. Next time से we will try to be better prepared. और आज के वीडियो में आप देखेंगे कि कहाँ पे मैंने जाके लंच किया। अब delhi जाएं और Butter chicken ना ट्राई करें, ऐसा तो हो नहीं सकता। और मुझे बताया गया था कि Pandara market में बहुत ही बढ़िया Butter chicken मिलता है, तो फिर मैं निकल गया लंच के लिए Pandara market में और वहाँ की कुछ ईटरीज को मैंने ट्राई किया। तो चलते हैं वापस उस दिन जिस दिन मैं बारिश में फंसा हुआ था और Butter chicken खाने जा रहा था। लेकिन इससे पहले कि हम लोग वीडियो स्टार्ट करें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो के एंड तक ज़रूर रुकिएगा क्योंकि मुझे आपसे और भी कुछ बातें करनी है। तो हम लोग आ गए हैं Pandara market और यहाँ पे दो जगह हैं जो Butter chicken के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं। इनफैक्ट मैं दो जगह नहीं, मैं आपको Pandara market के बारे में बता दूंगा। Pandara market में गजब गजब की ईटरीज है। सामने है ज्ञानीज have more जहाँ हम लोग आए हुए हैं, और दूसरा Butter chicken जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो है गुलाटीज़ का Butter chicken, आप वहाँ भी खा सकते हैं। कृष्णा स्वीट हाउस है जहाँ इसके बाद हम लोग एक थोड़ा सा स्वीट ट्राई करेंगे। बाजू में चोर बाज़ार है कश्मीरी कुजीन के लिए, और डिगिन है fine dining, I think American continental food के लिए है। तो मैंने सारी आपको जानकारी दे दी है। अब हम लोग चलते हैं have more और Butter chicken ट्राई करते हैं। तो मैं अंदर आ चुका हूँ have more restaurant के, जो Pandara market में है। इनका Butter chicken बहुत ही ज़्यादा फेमस है और बहुत ही हाईली रिकमेंडेड था। एम्बियंस काफ़ी अच्छा है, फाइन डाइन है और जितना मैंने सोचा हुआ था उससे काफ़ी छोटा है। और दूसरी चीज़ जो छोटी है वो है इनका मेन्यू। काफ़ी कंसाइज मेन्यू रखा हुआ है, बहुत ही गिनी चुनी चीज़ें हैं, आप कंफ्यूज नहीं होगे। और मैं तो पहले से ही सोच के आया था कि मैं क्या खाने वाला हूँ, तो मैंने ऑर्डर कर दिया एक हाफ Chicken Boti Kebab, एक हाफ Butter chicken, एक लच्छा पराठा और एक गार्लिक नान। जो रेट्स हैं वो थोड़े से एक्सपेंसिव हैं दूसरी जगहों के, लेकिन जितनी इनकी पॉपुलैरिटी है, जितने इनको अवार्ड्स मिले हुए हैं, let's see if they are actually living up to it और नॉट. मैं थोड़ा सा जल्दी पहुंच रहा हूँ सारी जगहों पे ताकि भीड़ बढ़े उससे पहले मैं वीडियो बना लूँ। ये 12 बजे खुलता है, मैं एग्जैक्ट 12 बजे पहुँच गया था। और बाहर मौसम तो आप देख ही रहे हो कि कैसा हो रहा है, तो इसलिए भीड़ अभी काफ़ी कम है, luckily for us. Butter chicken में आपके पास तीन ऑप्शंस हैं, या तो आप बोन वाले पीसेस डलवा लीजिए, या तो श्रेडेड पीस डलवा दीजिए, या टिक्के डलवा लीजिए। मैंने डलवाए हैं श्रेडेड पीसेस क्योंकि खाने में आसानी होगी, वीडियो बनाते बनाते खाने में मज़ा आएगा और टेस्ट तो एक ही जैसा होएगा सब चीज़ों का। Chicken Boti Kebab आ चुका है, एकदम स्मोकिंग हॉट, बहुत ही ज़्यादा जूसी है। Without wasting any time start करते हैं इसको।
Chicken tikka is delicious. मैं पहले कंफ्यूज था कि मैं मलाई कबाब मंगाऊँ या बोटी कबाब मंगाऊँ, but I think I made the right choice, क्योंकि मलाई कबाब भी थोड़ा स्वीटर साइड में होएगा, Butter chicken भी स्वीटर है। बट ये स्पाइसी के नाम पे ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो रहा है। The balance of spice is really good. Chicken बहुत ही ज़्यादा जूसी बना है, इतना melt in your mouth chicken बहुत ही रेयरली खाने को मिलता है जितना ये है। जो चार्डनेस है चिकन की वो एप्ट है। जूसी बनाने के बाद कई कई बार होता है कि जो चार्डनेस है वो हल्की सी कम आती है, लेकिन इसमें चार्ड भी ऊपर एकदम सही हुआ है, जूसी भी एकदम बराबर है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, चटनी के साथ बहुत अच्छा जा रहा है। पता नहीं किस चीज़ की चटनी है ये। यूजुअली मैंने देखा है delhi में एकदम दही वाली जो चटनी होती है, मिंट और दही और धनिया की चटनी, वो मिलती है। This completely different. This I don't think this has yogurt in it, but इसमें किसी चीज़ की खटास आ रही है, फ्रेशनेस धनिया की बहुत ज़्यादा आ रही है, हरी मिर्ची की आ रही है, बट बाकी और क्या है वो मैं इसमें मेकआउट नहीं कर पा रहा हूँ। But whatever it is, it is delicious. चटनी बहुत ही अच्छी लगी मुझे। और अब star of the show butter chicken की बारी आ गई है। पहले Butter chicken मुझे ऐसा लग रहा था कि थोड़ा एक्सपेंसिव है, हाफ 800 रुपीज़ का, 825 का, लेकिन क्वान्टिटी देख के ऐसा लग रहा है कि ये ईजिली 3 लोगों को आराम से पूछ पाएगा, इतनी ज़्यादा क्वांटिटी। लेकिन उससे भी ज़्यादा मेरे को जो एक्साइटमेंट है वो है रोटियों को लेके, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में जो बटर नान और लच्छा पराठा, गार्लिक नान, ये सब जो मिलती है ना, वो बहुत ही मुश्किल से कहीं और मिलती है, खासकर delhi में बहुत ही अच्छा मिलता है। तो I am really excited about these. ऐसा लग रहा है कि मैंने आज से पहले कभी Butter chicken खाया ही नहीं था, ये ऐसा है। <clears throat> यूजुअली मैंने देखा है कि Butter chicken की ग्रेवी बहुत ज़्यादा क्रीमी और काफ़ी हद तक स्वीट बनाई जाती है, जो यहाँ बिल्कुल भी नहीं है। ना ये एक्स्ट्रा क्रीमी है और ना ही ये एक्स्ट्रा स्वीट है। इसमें हल्की सी अंडरटोन है स्वीट, इनफैक्ट मैं तो बोलूँगा स्वीटनेस ना के बराबर है। बेयरली विजिबली हरी मिर्ची दिख जाएंगी, उससे एक हल्का सा किक आ रहा है। इसका जो पूरा टोन है इस डिश का वो बहुत ही सूदिंग और बहुत ही कंफर्टिंग है। Chicken melt in your mouth, एकदम डिसइंटीग्रेट हो रहा है आपके मुंह के अंदर। अब मैंने श्रेडेड चिकन लिया हुआ है, अगर ये बोन वाला भी आप लेंगे तो तुरंत बोन छोड़ देगा, I am pretty sure about it. और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी इतनी बढ़िया है कि आप इसको किसी भी रोटी और राइस किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। I made the right choice coming here. और ये Butter chicken खा के अगर मैं वापस जाता delhi से तो मैं अपने आप को माफ़ नहीं करता कि इतना बढ़िया बनाया। और उस Butter chicken जितना ही अच्छी बनी है इन लोगों की नान, गार्लिक नान बहुत ही अच्छी है, एकदम क्रिस्पी लेकिन सॉफ्ट, तोड़ने में खिंच नहीं रही है, बहुत ईजिली टूट जा रही है। ऊपर गार्लिक एकदम सही मात्रा में लगाया हुआ है और थोड़े से मसाले भी लगाए हुए हैं बटर के साथ। Butter chicken को बहुत सही तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। एक बार लच्छा पराठा के साथ खा के देखते हैं कि कैसा है।
मुझे समझ नहीं आता ये होल व्हीट का पराठा इन लोगों ने इतना क्रिस्पी कैसे बनाया है। ये Butter chicken इस रोटी के साथ मिलके थोड़ा सा डिफरेंट ही हो गया ऐसा लग रहा है। बटर नान के साथ बिल्कुल अलग लग रहा था और इस लच्छा पराठे के साथ टोटली डिफरेंट लग रहा है, क्योंकि इस रोटी में ज़्यादा बॉडी है तो जो Butter chicken है उसका टेस्ट हल्का सा आपको कम आएगा और पराठे का ज़्यादा आएगा। तो आपको लिबर्टी देता है कि आप ज़्यादा करी लगा के खा सको और ज़्यादा चिकन लगा के खा सको। और जो लच्छा पराठे का नाम होता है ना कि लच्छे होने चाहिए, लेयर्स होने चाहिए, वो एकदम परफेक्ट इसमें दिखाई दे रही है। लंच तो बहुत शानदार था, अब थोड़ा सा डिज़र्ट हो जाए। तो यही मार्केट में have more के जस्ट बाजू में ही है कृष्णा कुल्फ़ी वाले, ये भी काफ़ी फेमस हैं, इनकी काफ़ी ब्रांचेज है यहाँ पे। और इधर पे मैं कुल्फ़ी नहीं बट इनके पास फिरनी है, रबड़ी है, रसमलाई है और खीर है, वो सब खाने आया हूँ। यहाँ पे एक और चीज़ अवेलेबल है जिसका नाम है रोस्टेड रबड़ी। अब रोस्टेड रबड़ी क्या होती है मेरे को नहीं पता था, बहुत अच्छी है। तो ये बोल रहे हैं रोस्टेड रबड़ी इनकी बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो मैं वही ट्राई कर रहा हूँ अभी। अगर आपने मथुरा का पेड़ा खाया है वही स्वाद है लेकिन रबड़ी के अंदर, क्योंकि इसको बहुत देर तक अच्छे से पकाया हुआ है, लेकिन जो टेक्सचर है वो पूरा रबड़ी वाला है। मिठास हल्की सी कम है और पिस्ता का बहुत अच्छा स्वाद आ रहा है, लेकिन अपने आप में जो दूध का स्वाद है वो बहुत ही बढ़िया है। 180 रुपीज़ का कप है ये, अगर आप यहाँ आए तो ज़रूर ट्राई करिएगा रोस्टेड रबड़ी। जैसे हर जगह का पानी का अपना स्वाद होता है, वैसे ही हर जगह के दूध दही का भी अपना स्वाद होता है। इसलिए आप जब भी रबड़ी, दही, दूध और दूध की बनी हुई कोई भी चीज़ें खाएंगे ना, वो हर जगह की अलग अलग मिलेगी। ये रोस्टेड रबड़ी भी काफ़ी अच्छी थी। तो मानक पान भंडार से पान ले लिया है और बहुत लोग कहते हैं कि पान को चबाना नहीं चाहिए, उसको एक साइड दबा देना चाहिए, तो वही करेंगे और आपसे बातें की जाएगी। तो कृष्णा कुल्फी में खाने के बाद मुझे पता चला कि उनके यहाँ काफ़ी बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ आए हुए हैं जो इनकी कुल्फ़ी और इनकी रबड़ी और रसमलाई बाकी चीज़ों का मज़ा उठा चुके हैं। Pandara market काफ़ी फेमस है और खाने पीने के लिए इधर पे काफ़ी ऑप्शन हैं आपके पास। मैंने जितना हो सका उतना दिखाया, तो अब कभी delhi आए तो बाकी चीज़ें भी और ट्राई कर सकते हैं। ये था हमारा pandara market का टूर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन दबाइए। So thanks for watching this video. और जैसे मैंने कहा था मुझे आपसे और भी कुछ बातें करनी है, तो हम लोग समझते हैं कि जो ज़्यादातर हमारा चैनल देखते हैं वो इसलिए देखते हैं क्योंकि हम लोग बैंगलोर के काफ़ी ईटरीज कवर करते हैं और खासकर वाइट फील्ड की।
हमारे चैनल का नाम है ट्रैवलिंग मंचीज और we are big foodies, तो बीच बीच में हम लोग ना बाहर जाके भी ऐसे वीडियोस बनाएंगे। जैसे लास्ट ईयर हम लोगों ने उत्तराखंड सीरीज़ करी थी, गोवा सीरीज़ करी थी, इस साल आपके सामने delhi सीरीज़ लेके आए हैं और ऐसे और भी बाहर जा जाके नई जगह ट्राई करेंगे। और हमारा प्लान है कि हम लोग 3-3 वीडियोस की मिनी सीरीज़ लेके आएंगे। तो इस चीज़ के लिए मैं आप लोगों से फीडबैक और ओपिनियन लेना चाह रहा था कि 3 वीडियोस क्या काफ़ी हैं एक जगह कवर करने के लिए, या आपको कम चाहिए या ज़्यादा चाहिए। Based on your feedback we'll try and make more videos. तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए subscribe button and bell icon. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।